Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ Taekook फैनफिक्शन। तो चलिए इस कहानी को शुरू करते हो। Jungkook और Taehyung एक दूसरे को देखे जा रहे थे। Jungkook Taehyung के बहुत ही क्लोज आ जाते हैं और उसके होठों की तरफ देख रहा था। उसको किस करने ही वाले थे, लेकिन Taehyung ने उसको धकेल दिया और उसको कहा, तुम दूसरी साइड पर जाकर सो जाओ। तुम ये क्या कर रहे हो Jungkook? क्या तुम भूल चुके हो कि हम दोनों के बीच में रिश्ता क्या है? आखिर हम दोनों स्टेप ब्रदर हैं। Jungkook हटो मेरे ऊपर से। Jungkook Taehyung को कहता है, लेकिन क्यों? तुम्हें तो अच्छी तरह से पता था ना मैं तुमसे प्यार करता हूँ, फिर भी तुम मेरे स्टेप ब्रदर बनकर यहाँ पर क्यों आए हो, जबकि तुम्हें पता है मैं तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ। मुझे फॉल इन लव हो गया था तुमसे, और अभी भी जब मैंने तुम्हें देखा है मुझे अभी भी तुमसे फॉल इन लव हो गया है। तो क्या कहना चाहोगे Taehyung? क्या तुम्हें लगता है मैं जब भी देखूँगा तुम मेरे स्टेप ब्रदर बनकर आ गए हो तो मुझे तुमसे प्यार नहीं होगा? Taehyung कहता है, Jungkook ये तुम्हारा दिमाग जो है इसको साफ करने की ज़रूरत है। तुम मुझसे प्यार नहीं, तुम्हें सिर्फ मुझसे अट्रैक्शन है और कुछ नहीं, क्योंकि मैं देखने में हैंडसम हूँ। Jungkook Taehyung को कहते हैं, तो क्या मैं हैंडसम नहीं हूँ? तुम मुझे क्यों पसंद नहीं करते हो? आखिर तुम्हारा प्रॉब्लम क्या है Taehyung? तुम मुझसे भाग क्यों रहे हो? क्या तुम्हें डर लगता है मैं तुम्हारे बहुत ज़्यादा क्लोज हूँ तो तुम्हें घबराहट होने लगे है क्या? क्या तुम डर रहे हो कहीं तुम भी मेरे प्यार में फिसलते ना चले जाओ? Taehyung कहते हैं, Jungkook मुझे तुमसे कोई डर नहीं लगता है। आखिर तुम कहना क्या चाहते हो? हाँ तुम दूर हटो, देखो ऐसा नहीं करो तुम, वरना मैं चीख कर तुम्हारे डैड और मेरे डैड को बुला लूँगा। Taehyung Jungkook को डरा रहा था, लेकिन Jungkook Taehyung के ऊपर से हट नहीं रहते, दोबारा से उसके ऊपर आ जाते हैं, उसकी हैंड को बेड के साथ टाइटली पकड़ लेते हैं। Taehyung Jungkook को बहुत ही ज़ोर से पुश करता है और कहता है, आखिर तुम्हारा प्रॉब्लम जो है वो तुम्हारा दिमाग है। आखिर तुम्हारे दिमाग में भूसा भरा है क्या? क्या तुम समझ नहीं रहे हो मैं क्या बोल रहा हूँ? Jungkook कहते हैं, क्या हुआ Taehyung? तुमने तो कहा था अगर मैं तुम्हारे साथ ये सब कुछ करने लगूंगा तुम मेरे और तुम्हारे डैड को बुलाने वाले हो, तो क्या हुआ तुम चुप क्यों हो गए हो? जाओ जाकर उन दोनों को बुला कर लाओ और उन दोनों से कह दो कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ। मैं भी देखता हूँ वो लोग क्या कहते हैं। आखिर मैं तुम्हें पहले से ही पसंद करता हूँ, मुझे नहीं पता था तुम मेरे स्टेप ब्रदर बनने वाले हो। ये सब कुछ तुमने पहले से ही जानकर रखे थे, इसलिए तुमने मुझे रिजेक्ट कर दिया, लेकिन मुझे क्यों नहीं बताया है? बताओ मुझे, मुझे सुनना है। तुमने मुझसे छुपाया क्यों? मुझे जानना है, कहो Taehyung। Taehyung कहते हैं, आखिर तुम्हें जानना है? हाँ तुम सुनना चाहते हो तो फिर सुनो। मैंने इसलिए तुमसे छुपाया है क्योंकि मैं जानता हूँ तुम अगर ये बात जान लोगे तुम अपने डैड और मेरे डैड को ये शादी करने के लिए मना कर दोगे, क्योंकि तुम मुझसे प्यार करते हो, तुम किसी भी कीमत में मुझे पाना चाहते हो, लेकिन मैं नहीं चाह रहा था। मैं जानता हूँ तुम्हारे मेरे डैड एक दूसरे को बहुत पहले से ही प्यार करते हैं, उन दोनों को उन दोनों की पेरेंट्स की वजह से अलग होना पड़ा था, और उन दोनों की शादी किसी और के साथ करा दिया था। लेकिन ये दोनों हमेशा से एक दूसरे को प्यार करते हैं, कभी भी उन दोनों के साथ खुश नहीं रह पा रहे थे। आखिर तुम्हारे मॉम ने तुम्हारे डैड को छोड़ दिया और मेरे मॉम मर गए, तो उन दोनों को एक होने में कोई प्रॉब्लम नहीं है अभी। तो मैं क्यों उन दोनों को बताऊंगा और तुम्हें क्यों बताऊंगा कि हम दोनों स्टेप ब्रदर बनने वाले हैं। अगर तुम्हें पता चलता तो तुम उन दोनों की शादी नहीं होने देते और मैं ऐसा नहीं चाह रहा था। आखिर दो प्यार करने वाले को एक होने का मौका मिल गया, इससे मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं था। लेकिन मैं जानता हूँ तुम्हें ज़रूर प्रॉब्लम होता। Jungkook कहते हैं त्यांग तुमने बहुत ही गलत कर दिया है, तुम्हारी वजह से सब कुछ हुआ है। अगर तुम चाहते तो सब कुछ ठीक हो सकते थे, वो दोनों शादी के बिना भी ऐसे रह सकते थे ना। लेकिन नहीं, तुमने तो, चलो कोई बात नहीं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आखिर उन दोनों ने शादी कर लिया है तो क्या फ़र्क पड़ता है। तुम मेरे खून के भाई तो नहीं हो ना, तुम मेरे स्टेप ब्रदर हो और इससे मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं तुम्हारे साथ कुछ भी कर सकता हूँ और तुमसे शादी कर सकता हूँ। आखिर तुम्हारा और मेरा खून का रिश्ता नहीं है। त्यांग Jungkook को कहते हैं Jungkook आखिर खून के रिश्ते से भी बाका कुछ होता है। तुम अपने दिमाग को ठीक करो और अपने दिमाग से गंदगी निकाल दो, मैं तुम्हारा कभी नहीं हो सकता हूँ। Jungkook त्यांग को कहता है क्या तुमने क्या कहा, मेरे दिमाग में गंदगी है? तो ठीक है, अब तुम देखोगे मैं तुम्हारे साथ क्या कर सकता हूँ। वो त्यांग के साथ अब फोर्सफुली किस करने वाले थे, लेकिन बाहर से कोई नॉक करता है जिससे Jungkook रुक जाता है और त्यांग भी उसी टाइम का फ़ायदा उठाते हैं। Jungkook को पुश कर देता है और जाकर दरवाज़ा खोल लेता है। उसके पेरेंट्स आ गए थे। आर्यमा जिन आकर कहते हैं क्या तुम दोनों भाई साथ में खुश हो, तुम दोनों को कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना एक ही रूम शेयर करने में? Jungkook कहते हैं नहीं मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है और त्यांग को भी नहीं। त्यांग कहते हैं नहीं मैं किसी और रूम में रहना पसंद करूँगा, मुझे प्रॉब्लम है उसके साथ रहने में, क्योंकि Jungkook पूरी बेड पर अपने हाथ पैर फैलाकर सोता है और मुझे इससे अनकंफर्टेबल फील होता है क्योंकि मैं एलोन रहना पसंद करता हूँ। Jungkook त्यांग को कहते हैं क्या तुम इसलिए इस रूम से जाना चाहते हो क्योंकि तुम एलोन रहना पसंद करते हो और मैं हाथ पैर फैलाकर सोता हूँ इसलिए, या फिर तुम्हें डर लगता है कहीं मैं तुम्हारे साथ कुछ कर ना डालूँ? तो त्यांग कहता है Jungkook क्या बोल रहे हो, तुम्हारा दिमाग तो ठीक है, यहाँ पर हम दोनों के डैड है। आर्यम कहते हैं क्या हुआ Jungkook, कोई प्रॉब्लम है क्या? त्यांग ने तुमसे कुछ कह दिया? त्यांग तुमने Jungkook से कुछ कहा है क्या? त्यांग कहते हैं डैड आपको ऐसा लगता है क्या? जिन कहते हैं आर्यम तुम त्यांग को क्या बोल रहे हो, Jungkook ही है जो त्यांग को परेशान कर रहा होगा। ठीक है त्यांग मैं तुम्हारे लिए एक रूम अलग करता हूँ और हाँ तुम जल्दी से उस रूम में शिफ्ट हो जाना, मैं सारी तैयारियाँ कर लूँगा, ओके? और अगर तुम्हें इस रूम में रहना है तुम वो भी कह सकते हो, मैं Jungkook को किसी और रूम में शिफ्ट कर दूंगा। त्यांग कहते हैं नहीं मुझे ये रूम नहीं चाहिए, मैं किसी और रूम में शिफ्ट हो जाऊंगा। Jungkook कहते हैं नहीं मुझे त्यांग के साथ ही रहना है। जिन Jungkook को कहते हैं लेकिन क्यों, तुम उसके साथ क्यों रहना चाहते हो, क्या तुम उसको परेशान करना चाहते हो?
Jungkook कहते हैं, मैं उसको जानना चाहता हूँ, वो मेरा स्टेप ब्रदर है, मुझे इसके बारे में जानना है, वो कैसा है, कैसे रहते हैं, वो किसी और कमरे में रहेंगे तो मैं कैसे जानूंगा। आर्यन कहते हैं, हाँ उसने सही कहा त्यांग, तुम उसके साथ रहना क्यों नहीं चाहते हो? आखिर Jungkook ने तो सही कहा ना, तुम उसके साथ रहना चाहिए। त्यांग कहता है, लेकिन हम दोनों एक दूसरे के साथ एक कमरे में बिना रहे भी एक दूसरे को जान सकते हैं। क्यों डैड, आपको क्या लगता है? जिन को कहते हैं, जिन कहते हैं, हाँ त्यांग ने सही कहा, क्योंकि हम लोग एक ही घर में हैं तो एक रूम में रहने के बिना भी एक दूसरे को जान सकते हैं। त्यांग, मैं तुम्हारे लिए और एक कमरा तैयार कर दूंगा जितनी जल्दी हो सके। आज के लिए तुम दोनों एक रूम को शेयर कर लो प्लीज़। त्यांग कहते हैं, ओके मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, आप इतना परेशान मत होइए क्योंकि मैं आपको प्रेशर नहीं दे सकता हूँ। जिन कहते हैं, त्यांग तुम बहुत ही अच्छे बच्चे हो, इसलिए तुम मुझे बहुत पसंद हो, लेकिन मेरे Jungkook को देखो, ये तो बहुत ही ज़्यादा बदतमीज़ है। Jungkook ऐसा इसलिए है क्योंकि उसको इसके मॉम ने बिगाड़ दिया है। उसके मॉम ने उसको बहुत ही लाल प्यार देकर इसको बहुत ही ज़्यादा एरोगेंट बना दिया है। कभी भी उसको कुछ भी चाहिए होंगे उसको मिल जाता है और वो किसी की बात नहीं सुनता है। उसके मॉम जैसे है वो भी ऐसे ही बनते जा रहे हैं और मैं नहीं चाहता हूँ वो उसकी मॉम जैसे बने। वो किसी और के साथ भाग गए मुझे छोड़कर, जबकि मैंने उसके साथ पूरी लाइफ बिताने की प्रॉमिस कर दिया था। मैंने आर्यन के साथ दोबारा से मिलने के बारे में सोचा भी नहीं था, लेकिन उसकी मॉम की वजह से हम दोनों को अलग होना पड़ा। Jungkook कहता है, इसीलिए मैं आपके साथ आ गया था, लेकिन अब लगता है मुझे यहाँ से जाना पड़ेगा क्योंकि आप मुझे इंसल्ट कर रहे हो। आर्यन Jungkook को कहते हैं, मत जाओ। Jungkook, मैं जानता हूँ तुम नाराज़ हो, लेकिन देखो इस तरह से मत जाओ, जिन अभी गुस्सा है वो ठीक हो जाएगा और मैं जानता हूँ तुम भी बहुत ही अच्छे हो और तुम अपनी डैड से बहुत प्यार करते हो, इसीलिए तुम अपनी डैड को चुन लिया और अपनी मॉम को भी ध्यान रखते हो। लेकिन तुम्हारा मॉम जो भी है, लेकिन वो तुम्हारा मॉम है, इसलिए मैं उनके बारे में कुछ बुरा नहीं कहूँगा और ना ही तुम्हारे बारे में। मैं सिर्फ तुमसे इतना कहूँगा, प्लीज़ हमारे साथ रहो और प्यार से, प्लीज़ त्यांग के साथ। अगर त्यांग कोई भी बात ऐसा करता है जिससे तुम्हें बुरा लगता है तो मुझे कह देना, लेकिन हमें छोड़कर मत जाना Jungkook, क्योंकि मुझे एक फुल फैमिली के साथ रहना पसंद है। त्यांग की मॉम तो हमें छोड़कर चला गए है, लेकिन मैं नहीं चाहता हूँ और कोई हमें छोड़कर चले जाए। प्लीज़ हम चारों मिलकर साथ में रह सकते हैं क्या? मैं तुमसे भीख मांगता हूँ। Jungkook कहते हैं, आप क्या कर रहे हो, आपको इस तरह से कहने की ज़रूरत नहीं, आखिर आप मुझे बहुत ही पसंद हो, आप बहुत ही जेंटल और अच्छे हो। तो फिर ठीक है, आप अगर इतना रिक्वेस्ट कर रहे हो तो मैं यहाँ पर रुक जाता हूँ, मैं आप लोग को छोड़कर कहीं नहीं जाऊँगा। वो त्यांग को देखकर अपनी एक आँख को इंक करते हैं और त्यांग Jungkook को देखकर कहते हैं, मैं जानता हूँ तुम यहाँ पर रुक क्यों रहे हो और तुमने इतनी आसानी से मेरी डैड की बात को क्यों मान लिया, क्योंकि तुम्हें मेरे साथ फ्लर्टिंग जो करना है। लेकिन Jungkook तुम अच्छी तरह से समझ लो, मैं तुम्हें कभी मौका नहीं दूंगा, क्योंकि मैं अपनी डैड को सैड नहीं कर सकता हूँ और ना ही तुम्हारे डैड को।
जो भी हो जाए हम दोनों को अलग होना ही होगा, हम दोनों कभी एक नहीं हो सकते हैं। तो जिन कहते हैं, क्या हुआ, क्या सोच रहे हो त्यांग, क्या तुम अभी इस कमरे में नहीं रह सकते हो क्या? तो फिर ठीक है, तुम हमारे कमरे में आ जाओ और हम दोनों किसी और कमरे में एडजस्ट कर लेंगे। त्यांग कहते हैं, कोई बात नहीं, आज के लिए मैं यहाँ पर रुक जाता हूँ, तो आप लोग जाकर रेस्ट कीजिए। जिन कहते हैं, क्या क्या तुम लोग को भूख नहीं लगी है? मैंने बहुत सारा खाना बना लिया है, चलो साथ में मिलकर डिनर खाते हैं। त्यांग कहते हैं, क्या आपने खुद बनाया है? जिन कहते हैं, हाँ, वो भी तुम्हारे पसंद के। Jungkook कहते हैं, इसका मतलब आपने जो भी खाना बनाया है वो त्यांग के पसंदीदा है और मेरे लिए कुछ भी नहीं बनाया है, तो ठीक है, मुझे भूख नहीं लगी है। आर्यन कहते हैं, किसने कहा? मैंने तुम्हारे लिए बनाया है जो तुम पसंद करते हो, चलो आ जाओ। अगर जिन ने त्यांग के लिए बनाया है तो मैंने तुम्हारे लिए बनाया है Jungkook. Jungkook कहते हैं, क्या आपने बनाया है? क्या आपको खाना बनाना आता है? आर्यन कहते हैं, हाँ मैंने ट्राई किया है, तुम्हें कैसे लगेगा आप तुम खाकर बताना। जिन कहते हैं, Jungkook आर्यन ने पहली बार तुम्हारे लिए खाना बनाया है, इससे पहले उसने कभी खाना नहीं बनाया है। और देखो अगर तुम्हें अच्छा भी नहीं लगे ना तो आर्यन को कुछ मत कहना, उसने पहली बार ट्राई किया है, उसको अप्रिशिएट करना, ओके। Jungkook कहते हैं, आपको मुझे समझाने की ज़रूरत नहीं, मैं कोई बच्चा नहीं हूँ, चलिए चलते हैं, मुझे बहुत भूख लगी है। उसके बाद Jungkook, त्यांग, आर्यन और जिन साथ में मिलकर खाने के लिए टेबल पर बैठ जाते हैं। त्यांग जिस चेयर पर बैठे हुए थे, Jungkook त्यांग के बाजू वाले चेयर में बैठ जाते हैं। जैसे खाना शुरू हो जाता है, आर्यन कहते हैं, कैसे बने, क्या तुम्हें पसंद आया? Jungkook कहते हैं, वाह सो टेस्टी, सच में आपने पहली बार बनाया है लेकिन बिल्कुल नहीं लगता है, बहुत ही प्रोफेशनली बनाया है, मुझे बहुत अच्छा लगा, thank you so much. Aryan कहते हैं, क्या तुम सच बोल रहे हो या फिर मुझे खुश करने के लिए? Jungkook कहते हैं, नहीं मैं सच बोल रहा हूँ, बहुत ही टेस्टी है, मुझे सब कुछ खाना चाहिए, आप ट्राई कर सकते हो, आप भी लीजिए। जिन को देते हैं और आर्यन को कहते हैं, तुम्हें भी खाकर देखना चाहिए, आखिर तुम्हारे डैड ने बहुत ही अच्छा बनाया है। त्यांग कहते हैं, वो सिर्फ मेरा डैड नहीं है, तुम्हारा भी है, तो तुम भी खा सकते हो, खाओ। उसके बाद जिन कहते हैं, ए लो त्यांग, मैंने तुम्हारे लिए बनाया है और Jungkook तुम भी लो। तो इन दोनों को खाना परोस रहे थे। त्यांग कहते हैं, अप्पा आपने बहुत अच्छा खाना बनाया है, बहुत ही टेस्टी है और मुझे आपके हाथों की खाना बहुत पसंद है। जिन कहते हैं, मुझे अच्छा लगा ये सुनकर, तुम्हें पसंद आया। Jungkook, तुमने कुछ नहीं कहा, क्या तुम्हें अच्छा नहीं लगा? जिन Jungkook को कहते हैं, आप चुप क्यों हो, बोलो भी। Jungkook त्यांग को ही देखे जा रहा था। त्यांग Jungkook को इशारा करते हैं, जिन उसको कुछ बोल रहे हैं, तो त्यांग जैसे Jungkook के पैर पर अपने पैरों से लात मारते हैं। Jungkook कहते हैं, क्या हुआ, तुमने मुझे लात क्यों मारा? त्यांग कहते हैं, वो गलती से लग गया। जिन कहते हैं, क्या हुआ, सब कुछ ठीक तो है ना? Jungkook कहते हैं, हाँ सब कुछ ठीक है। जिन कहते हैं, तो फिर तुम मुझसे कुछ बोल क्यों नहीं रहे हो, क्या तुम मेरे हाथों की खाना पसंद नहीं आए? आखिर हमेशा तुम मेरे हाथों से बनाया हुआ खाना खाते हो ना, लेकिन तुम्हारे मॉम ने तो तुम्हें कुछ सिखाया नहीं, अगर किसी की खाना अच्छा लगता है तो तारीफ़ करना चाहिए। Jungkook कहता है, हाँ अच्छा है, लेकिन आपसे ज़्यादा अच्छा खाना तो आरएम डैड बनाता है। आरएम कहता है, क्या कहा तुमने, डैड? Jungkook कहता है, हाँ आखिर आप मेरे डैड ही तो हो।
तो आर्यम कहते हैं, क्या सच में तुमने मुझे डैड कहा? Jungkook, मुझे बहुत अच्छा लगा, तुमने मुझे अपने डैड एक्सेप्ट कर लिया है, मैं बहुत खुश हूँ। जिन आर्यम की हैंड पकड़ के कहते हैं, मैंने कहा था ना सब कुछ ठीक हो जाएगा, देखो हम चारों साथ में मिलकर खाना खा रहे हैं और कितना खुश लग रहे हैं, हैप्पी फैमिली। तो आर्यम कहते हैं, हाँ बिल्कुल हैप्पी फैमिली, जो मुझे हमेशा से ही चाहिए था। और यहाँ पर Jungkook नीचे से त्यांग की हैंड पकड़ के रखा था। त्यांग को जिन कहते हैं, क्या हुआ, खाना क्यों नहीं खा रहे हो, क्या तुम्हें पसंद नहीं आ रहे हैं? चलो। त्यांग कहते हैं, हाँ बहुत अच्छा है। तो जिन कहते हैं, तो खा क्यों नहीं रहे हो, खाओ ना, लो आओ लो। लेकिन Jungkook त्यांग की हैंड नहीं छोड़ रहा था। त्यांग अपने लेफ्ट हैंड से खा रहे थे और वो अपनी राइट हैंड को छुड़ाने की कोशिश कर रहे थे। जिन कहते हैं, क्या हुआ, तुम अपने एक हाथ से इतना तकलीफ से क्यों खा रहे हो, दूसरी हाथों से पकड़ के अच्छी तरह से खाना खाओ। त्यांग कहते हैं, कोई बात नहीं, मैं एडजस्ट कर सकता हूँ। आर्यम कहते हैं, क्या हुआ त्यांग, तुम अपने उस हैंड को नीचे क्यों रखे हो, उस हाथ को उठाकर दोनों हाथों से अच्छे से खाना खाओ। त्यांग कहते हैं, वो तो Jungkook कहते हैं, शायद वो अपने कोई पर्सनल काम में उस हाथ को बिजी रखा है। तो वो लोग उसको घूर के देख रहा था, आखिर Jungkook ने क्या कहा। त्यांग भी शौक हो जाता है, आखिर Jungkook को बातें सोच समझ कर कहना चाहिए। सो गाइस, इस पार्ट को यहाँ पर ही ध्यान करता हूँ, नेक्स्ट पार्ट का इंतज़ार करना। और मैं जानता हूँ आप लोग फैन फिक्शन सुनना चाहते हो, लॉन्ग स्टोरी, लेकिन इसको याद रखने पड़ते हैं और मैं इसको राइट नहीं करता हूँ, इसलिए कभी-कभी मैं भूल जाता हूँ मैंने क्या कहा था दूसरी पार्ट में। इतने सारी स्टोरी को एक्सप्लेन करते हो तो भूल जाना स्वाभाविक है। और कुछ दिनों से मैं बिज़ी हूँ, इसलिए लॉन्ग स्टोरी एक्सप्लेन नहीं कर रही थी, लेकिन ये रिक्वेस्ट बहुत दिनों से आ रहे हैं, इसलिए मैंने एक्सप्लेन करना शुरू कर दिया है। तो I hope आप लोग सपोर्ट करेंगे और अगर पसंद आए होंगे लाइक कमेंट शेयर करना मत भूलना और सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much for watching the video. और यार आप लोग यूट्यूब प्लेलिस्ट को चेक किया करो, बहुत सारे एक्सप्लेन किया हुआ है। आप लोग को जो भी वन शॉट या फिर लॉन्ग स्टोरी पसंद है आप लोग सुनते क्यों नहीं हो, इतने सारे स्टोरी है। जो न्यू सब्सक्राइबर हो आप लोग के लिए इन्फॉर्मेशन है, जल्दी से जाकर प्लेलिस्ट चेक कर लो तो आप लोग को और भी स्टोरी मिल जाएंगे। अगर कोई अच्छा लग जाए तो सुन लेना। Thank you so much.